नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
लाल आंखों से सावधान, बच्चों में तेजी से फैल रहा कंजक्टिवाइटिस। राजधानी Ranchi में कंजक्टिवाइटिस Eye फ्लू की समस्या से सबसे ज्यादा बच्चे पीड़ित हो रहे हैं। स्कूल में एक बच्चे से यह संक्रमण कई बच्चों तक पहुंच जा रहा है। ऐसे में स्कूलों द्वारा सख्त निर्देश जारी किया जा रहा है कि अगर आपके बच्चे की आंख में जलन या लालिमा है तो स्कूल नहीं भेजे। इधर रिम्स और सदर अस्पताल सहित निजी क्षेत्र चिकित्सालयों में कंजक्टिवाइटिस से पीड़ित मरीजों की संख्या अचानक बढ़ गई है। सोमवार को रिम्स के नेत्र विभाग के ओपीडी में सात बच्चों का इलाज किया गया। कई बच्चे स्कूल ड्रेस में ही परामर्श लेने पहुंच गए थे। सदर अस्पताल के नेत्र चिकित्सक डॉक्टर वात्सल्य ने बताया है कि कंजक्टिवाइटिस वायरस समस्या है जो तेजी से एक दूसरे में फैलता है। बच्चे स्कूल में एक साथ ज़्यादा समय गुजारते हैं, वहीं पेन, पेंसिल और टिफिन बॉक्स का उपयोग एक दूसरे के साथ मिलकर करते हैं। यही कारण है कि बच्चे तेजी से संक्रमित हो जाते हैं। ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि तीन से चार दिन में यह बीमारी ठीक हो जाती है। कुछ में यह एक सप्ताह तक रहती है, लेकिन सावधानी और सतर्कता जरूरी है। केंद्र सरकार Jharkhand को सूखा राहत मद में 502 करोड़ देगी। केंद्र सरकार Jharkhand को सूखा राहत मद में 502 करोड़ रुपए देगी, जबकि राज्य सरकार ने इक्यानवे सौ इकतीस करोड़ रुपए की मांग की थी। केंद्र सरकार राज्य को एग्रीकल्चर इनपुट सब्सिडी में चार सौ सात पॉइंट दो चार करोड़ और ऐच्छिक राहत मद में पंचानवे पॉइंट दो पाँच करोड़ रुपए देगी। राज्य सरकार ने बीते वर्ष 2022 खरीफ की फसल के समय बारिश नहीं होने के कारण 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित किया था। सरकार ने इसकी सूचना अक्टूबर में केंद्र सरकार को दी थी। भारत सरकार ने राज्य को भेजे पत्र में कहा है कि आपदा की स्थिति में राज्य सरकार अपने आपदा फंड से खर्च कर सकती है। अगर राज्य सरकार वर्ष 2022 के सूखे में खर्च करना चाहती है तो इसके लिए समुचित राशि राज्य आपदा रिलीफ फंड में जमा है। राज्य के आपदा फंड में करीब तीन हजार करोड़ रुपए रहते हैं। बता दें, राज्य की सूचना पर केंद्र सरकार ने जनवरी में जांच टीम Jharkhand भेजी थी। Cm Hemant ने जल जीवन मिशन के तहत जागरूकता रथ को किया रवाना। Jharkhand के सभी घरों तक वर्ष 2024 के अंत तक नल से जल पहुंचाने के अभियान में जुटी Hemant सरकार ने जल जीवन मिशन के तहत जागरूकता कार्यक्रम की शुरुआत की है। इसके तहत मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने विधानसभा परिषद से पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के सभी नौ अंचल के लिए नौ जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम और विभागीय मंत्री मिथिलेश ठाकुर भी मौजूद थे। इरफान अंसारी के बिगड़े बोल, कहा बाबूलाल लफुआ टाइप के करते हैं बात। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि बाबूलाल मरांडी लफुआ टाइप बात करते हैं, अगर भाजपा निकाल देगी तो कहाँ जाएंगे। बता दें, बड़बोलापन के कारण हमेशा सुर्खियों में रहने वाले कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी इन दिनों बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी से खासे नाराज हैं। नाराजगी की सीमा पार करते हुए कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने यहां तक कह दिया है कि बाबूलाल मरांडी लफुआ टाइप का काम करते हैं। विधानसभा परिसर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कांग्रेस विधायक ने बाबूलाल मरांडी के खिलाफ जमकर निशाना साधते हुए कहा है कि वे अपने क्षेत्र में काली मंदिर बना रहे हैं, जिससे बाबूलाल मरांडी जी को नाराजगी है। बाबूलाल जी इतने बड़े नेता हैं और इतनी छोटी बात करते हैं, इनको यह शोभा नहीं देता। भानु प्रताप शाही की तरह हल्की बात बाबूलाल जी करने लगे हैं। उन्होंने जो ट्वीट किया है कहीं न कहीं क्रॉप करके इसे दिखाया गया है, जो जालसाजी का रूप है। Ranchi में इंडिया के घटक दलों ने राजभवन के समीप दिया धरना। मणिपुर में हिंसा का दौर जारी है। इस बीच भाजपा छोड़कर विभिन्न दलों के लोग जगह जगह प्रदर्शन कर रहे हैं और मणिपुर में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में Ranchi में भी India National Development Inclusive Alliance India के घटक दलों ने राजभवन के समक्ष महाधरना दिया और मणिपुर में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। इस संबंध में Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को एक ज्ञापन भी सौंपा गया। बता दें, बीते 30 जुलाई 2023 को कांग्रेस भवन Ranchi में India National Development Inclusive Alliance India के घटक दलों की बैठक में लिए गए निर्णय के तहत मणिपुर में विगत तीन महीने से जारी जातीय हिंसा और महिलाओं के साथ बलात्कार की शर्मनाक घटना के खिलाफ Indian National Development Inclusive Alliance के बैनर तले राजभवन के पास महाधरना का आयोजन किया गया। लोबिन हेम्ब्रम ने अपनी ही सरकार को घेरा। मानसून सत्र के तीसरे दिन प्रश्नकाल के दौरान झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने लघु खनिज खनन पट्टे को लेकर अपनी ही सरकार को घेरा। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 11 जुलाई उन्नीस सौ के आदेश का हवाला देते हुए कहा है कि अनुसूचित राज्यों को रेगुलेशन बनाते हुए खनिज पर मालिकाना हक जनजातियों और मूलवासियों को देना था, उस पर अब तक राज्य सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया। नियमों को दरकिनार कर अवैध तरीके से खनन पट्टे दिए जा रहे हैं। जवाब में प्रभारी मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि Jharkhand लघु खनिज समुदाय नियमावली 2004 के संशोधित नियम 13 के तहत लघु खनिज के खनन पट्टे की स्वीकृति के लिए अनुसूचित जनजाति सहयोग समिति को खनन पट्टा प्राप्त करने के लिए प्राथमिकता दिए जाने का प्रावधान है। साथ ही नियम 11 के क के तहत अनुसूचित क्षेत्र में खनन पट्टे की स्वीकृति के पहले ग्राम सभा की स्वीकृति भी लेना अनिवार्य है। राज्य को सुखाड़ क्षेत्र घोषित करने की मांग, बीजेपी का प्रदर्शन। मानसून सत्र के तीसरे दिन Jharkhand विधानसभा की कार्यवाही शुरू होने से पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने सदन के बाहर प्रदर्शन किया। विधायक राज्य में कम वर्षा होने की वजह से किसानों को हो रही परेशानी और अकाल क्षेत्र घोषित करने की मांग कर रहे थे। हाथों में तख्ती लेकर विधानसभा पोर्टिको में नारेबाजी कर रहे भाजपा विधायकों ने इस दौरान सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप लगाया।
विधायकों ने कहा है कि एक ओर जहां राज्य के किसान कम वर्षा होने की वजह से परेशान हैं और उनकी खेतों में बुआई नहीं हो रही, वहीं दूसरी ओर किसानों ने जो धान बेचा था उनकी राशि उन्हें अब तक नहीं मिली है। आज भी पैक्स में किसानों के धान यूं ही पड़े हुए हैं। थोड़ी बहुत राहत केंद्र सरकार के द्वारा जो दो हजार रुपये दिए जाते हैं उससे किसानों को मिल रहा है, मगर यह सरकार किसान के प्रति उदासीन है। सैनिटाइजर से भी खत्म नहीं हो रहे कंजक्टिवाइटिस के वायरस। शहर में एक बार फिर तेजी से आंख का फ्लू कंजक्टिवाइटिस फैल रहा है। इसमें सबसे अधिक बच्चे पीड़ित हो रहे हैं, जिससे स्कूल प्रबंधन की भी परेशानी बढ़ती दिख रही है। अस्पतालों के नेत्र विभाग की ओपीडी में आने वाले मरीजों में 40% संख्या बच्चों की है। बता दें, ये आंख के आंख लाल होने की समस्या को लेकर अपने विभागों के साथ पहुंच रहे हैं। सरकारी व निजी आंख के अस्पतालों में आंख लाल होना, आंखों में सूजन, दर्द जैसी समस्या लेकर सभी आयु वर्ग के लोग पहुंच रहे हैं, जिन्हें स्टेरॉयड युक्त एंटीबायोटिक दवा सहित अन्य सावधानी बरतने की सलाह दी जा रही है। वहीं रिम्स के नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राहुल बताते हैं कि यह आंखों की बीमारी है, जिसे आई फ्लू इन्फेक्शन भी कहा जाता है। इससे बच्चे अधिक प्रभावित हो रहे हैं। यह एक संक्रामक बीमारी है और इस संक्रमण से पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आने से यह तेजी से फैल सकता है। इसलिए जरूरी है कि जो कंजक्टिवाइटिस से पीड़ित हैं वे चश्मा पहने और अपनी आंखों को बिल्कुल न छुए। स्कूलों का नोटिस, बच्चों को आई फ्लू इन्फेक्शन है तो न भेजे। आई फ्लू इन्फेक्शन को लेकर कई स्कूलों ने नोटिस भी जारी कर दी है। इसके अलावा कई स्कूल प्रबंधन ने व्हाट्सएप ग्रुप में भी सूचना शेयर करने का काम कर रहे हैं। अगर किसी बच्चे को कंजक्टिवाइटिस या फिर आंखों से जुड़ी किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उस बच्चे को जब तक वह पूरी तरह से संक्रमण से ठीक नहीं हो जाए स्कूल न भेजे। स्कूलों में इस वजह से बच्चों की उपस्थिति भी कम हो गई है। बता दें, इसके बचाव के उपाय भी जारी किए गए हैं, जिसमें अपने हाथों की थोड़ी थोड़ी समय पर हैंड वॉश से साफ करें, आंखों को बार बार न छुए, भीड़ वाली जगहों पर जाने से बचे, आंखों को हर दो घंटे में साफ पानी से धोएं, पीड़ित व्यक्ति के किसी भी तरह के कपड़े, तौलिए या बेड का प्रयोग न करें, संक्रमित व्यक्ति चश्मे का प्रयोग करे। सुखाड़ के बीच कुछ जिलों में भारी बारिश की संभावना। राज्य में एक ओर जहां सुखाड़ की स्थिति बन रही है, वहीं दूसरी ओर राज्य के कुछ क्षेत्र में अतिवृष्टि की संभावना है। इसको लेकर मौसम विभाग की ओर से अलर्ट भी जारी किया गया। कृषि विभाग की ओर से इसकी सूचना जिला कृषि पदाधिकारियों को भेज दी गई है, जिसके बाद किसानों को इसकी सूचना दी गई ताकि वे अपने फसलों की सुरक्षा कर सके। बता दें, 1 अगस्त और 2 अगस्त को राज्य के दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी और मध्य भागों में कहीं कहीं भारी वर्षा की चेतावनी जारी की गई। मौसम विभाग की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में भारी वर्षा हो सकती है। इसी तरह राज्य के दक्षिणी क्षेत्र, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां के साथ गढ़वा, पलामू, लातेहार में कहीं कहीं भारी वर्षा का अनुमान है।
धनबाद में सिंह मेसर्स समर्थक धनंजय की हत्या। सिंह मेसर्स समर्थक धनंजय यादव को हत्यारों ने बेबस कर उसकी निर्मम हत्या की थी। उसे बेटियों व पत्नी को मारने की धमकी देकर पहले बेबस किया, उसके बाद उसे असहाय कर उसकी हत्या कर दी गई। अपराधियों ने सबसे पहले धनंजय के घर की चारदीवारी को फांद कर घर में प्रवेश किया। इसके बाद धनंजय के कमरे का दरवाजा खुलवाया। जैसे ही धनंजय की पत्नी पूनम देवी ने घर का दरवाजा खोला, वैसे ही अपराधियों ने पिस्टल की नोक पर सबको कब्जे में ले लिया। अपराधी धनंजय की दोनों बेटियां व पत्नी पर भुजाली सटाते हुए इन लोगों को जान से मारने की बात कहने लगे। अपराधी कह रहे थे कि सभी को मौत के घाट उतार दो। यह सुन धनंजय खुद को आत्मसमर्पण करते हुए कहा कि मुझे मार दो, लेकिन मेरी पत्नी और बच्चों को छोड़ दो। इसके बाद अपराधियों ने धनंजय की पत्नी और बच्चों के सामने ही ताबड़तोड़ भुजाली से प्रहार कर दिया। दो साल की बच्ची के पेट से निकले 200 से ज्यादा पत्थर। Jharkhand के जमशेदपुर स्थित डिमना रोड के गंगा मेमोरियल अस्पताल के संचालक डॉक्टर नागेंद्र सिंह ने दो साल की एक बच्ची के पेट का ऑपरेशन कर 200 से अधिक पत्थर निकाला है। आदित्यपुर की रहने वाली मजदूर दिलीप मुखी की बेटी दो वर्षीय तनिषा कुमारी को तीन माह से पेट में दर्द हो रहा था। धन्यवाद।